सुबह के साथ बच कर तीस मिनट हुए हैं समय है अगले कारिकराम का यानि पुराने फिल्मों का संगीत तो आए सुनते हैं कारिकराम का पहला गाना फिल्म चार मिनार से मा सुदु आए ये तो नन्ने हाद को दाया बता वो किसको बुलाए मा सुदु आए सुनले मा सुदु आए अपनों से मुख खोड़ा तूने हाथ पकड़के छुड़ा तूने हस कर सबसे शेलेने वाले क्यों ये खिलोना तूने कैसा है इनसात तेरा कहा की है ये अजाए मा सुदु आए सुनले मा सुदु आए कॉन सहम ने जुर्म किया है तेरा परुद वो रूठ गया है कूल तिरा है अंबारों पे और तू बैठा देख रहा है मिटके दुनिया जलक अबुर्शन चलिये कैसी हवाए मा सुदु आए सुनले मा सुदु आए कुद ही बनाना कुद ही मिताना छोड़ गया पुए है शेल पुराना आज नदामन छोड़े गया है देखेगा तेरी हर जमाना ओ मेरे मालिक वो कहा है तेरी रहमत की खटाएं सुधा मलहोत्रा की आवाज में ये गीत अभी हम सुन रहे थे फिल्म चार मिनार से संगीतकार थे सरदुल क्वात्रा और गीतकार थे विश्वमित्र आदिल जो समस्ते हैं दिल लगाने को दिल लगी उनके हाथों में सौप दी अपनी जिंदगी ऐसा लगता है जैसे दोफानों में जौप दी हो अपनी कश्टी कुछ ऐसा ही गीत हम सुनेंगे लता मंगेशकर की आवाज में फिल्म सरगम से संगीतकार हैं सी राम चंद्रा और गीतकार हैं पी ऐल संतोशी तस्वीर यार दिल से मिटाई न गई आसों से आग ये बुझाई न गई खासबन के साथ में अटकी है उनकी आद लाख चाहा बूलना बुलाई न गई वोई किसी का दिवाना न बने वो तिरे नजर का निशाना न बने निशाना न बने दिवाना न बने वोई किसी का दिवाना न बने अब लगे ऐसी अब तो होए जिसके देखे थे कोई जल जाए एसी शमा का परवाना न बने वो तिरे नजर का निशाना न बने वोई किसी का दिवाना न बने दिल लगाने को समझके एक दिल लगी उनके हाथों देगी अपनी जिंदगी दुनिया के हतने का वहाना न बने वो तिरे नजर का निशाना न बने दुनिया किसी का दिवाना न बने दिवाना न बने दिवाना न बने दुनिया किसी का दिवाना न बने लता मंगेशकर को अभी आपने सुना फिल्म सरगम से अब आप सुनिए शंकरदास गुपता को फिल्म जान पहचान से और संगितकार हैं खेम चनप्रकाश और गीतकार हैं शकील बदायुनी हम क्या बताएं तुम्से हम क्या बताएं तुम्से क्यूं दूर हो गए हैं कुछ मत से तंग आकर कुछ मत से तंग आकर मजबूर हो गए हैं मजबूर हो गए हैं कुछ बात है के जिसने मिलने की आस तोड़ी दुनिया हमारे दिल के बरबाद करके छोड़ी तुम ये समझ न लेना मगरूर हो गए हैं मजबूर हो गए हैं करियाद कर रही हैं कुछ रही हैं कुछ रही हैं आके तरस गई है दिल चूर हो गए हैं मजबूर हो गए हैं हम क्या बताये तुम से फिल्म जान पहचान से संकरदास गुपता की आवाज में ये गीत अभी आप सुन रहे थे वो छुप छुप के चलते हैं इसमें क्या राज हैं सामने आकर तीज नहीं चलाते ये कैसा अंदाज है कुछ ऐसा ही गीत अभी हम सुनेंगे मुकेश और राजकुमारी देवी की आवाजों में फिल्म ठेश से संगितकार हैं सनेहल भाटकर और गीतकार हैं किदार शर्मा आए आए ना सामने आए ना कोई चुप चुप के चुप चुप के फिर का है आँख चुराते हैं फिर का है आँख चुराते हैं दामन में मुखो चुपाते हैं दम हो तो ना जरिया मिलाए ना कोई आए आए ना आए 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 ना सामने आए ना कोई आए आए ना सामने आए ना कोई नैनन के बाल निराले हैं पलकों से इहें संभाले हैं पलकों से इहें संभाले हैं दम हो तो ना जरिया मिलाए ना कोई जम हो तो ने जरिया मिलाए ना कोई आए आए ना & मासने आए ना कोई आए आए ना सामने आए ना कोई छुप छुप के छुप छुप के तीर चलाए ना कोई छुप छुप के तीर चलाए ना कोई कहते हैं कि महबबत में वो ताकत होती है नफरत को मिटाने की पर अगर जमाना ठान ही ले खिलाफत की तो महबबत करने वाले अदावत नहीं करते प्यार की एक ऐसी दुनिया बसाते हैं जहां नफरत के लिए कोई जगा ही न हो काश पूरी दुनिया ही ऐसी हो जाती जहां नफरत के लिए कोई जगा नहीं बचती मुहबत में कशिश होगी तो एक दिन तुम को पालेंगे किकी सूरत से हम दिगडी हुई किसमत बना लेंगे मुहबत में सितारों में गुलों में चांद में तुम मिल जी जाओगे सितारों में गुलों में चांद में तुम मिल ही जाओगे कहां तक है मुहबत में हकीकत आजमा लेंगे कहां तक है मुहबत में हकीकत आजमा लेंगे मुहबत में कशिश होगी तो एक दिन तुम को पालेंगे मुहबत में जमाने को दिखा देंगे के दो दिल कैसे मिलते हैं के दो दिल कैसे मिलते हैं के दो दिल कैसे मिलते हैं अपने आप सभी कुछ करके अपना आप चिपाया अपना आप चिपाया कितने कितने इस गीत के साथ ही पुरानी फिल्मों का संगीत कारिक्रम यहीं समाप्त होता है सुबह के आठ बच कर दो मिनत हुए हैं यह स्रिलंका ब्राड कास्टिंग कॉपरेशन का विदेश विभाग है सुबह की सभा यहीं समाप्त होती है आप हमें सुन रहे थे 25 मीटर बैंड में 11,905 तथा 41 मीटर बैंड में 7,190 किलो हर्स पर साथी इंटरनेट के जरीए भी आप हमें सुन रहे थे हमारे वेब साइट www.slbc.lk पर बहुत बहुत धन्यवाद आज की सभा में हमारा साथ देने के लिए मैं रूबिस नीता हूँ आपसे अनुमत चाहते हूँ इस कामना के साथ की आप हमेशा खुश्चाल रहें मुझे आगया दीजे नमस्ते और खुदाहफिज